दोस्तों T20 World Cup 2022 में सभी टीमों के बीच कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है, जहां अब तक 31 मुकाबले खेले जा चुके हैं और इस 31 मुकाबले के बाद जहां तीन टीमें ऐसी है जो सेमीफाइनल की रेस में सबसे ज़्यादा आगे चल रही हैं, तो वहीं पांच ऐसी टीमें जो ऑलमोस्ट सेमीफाइनल से बाहर हो चुकी हैं। तो बाकी की टीमों को यहाँ से कितने पॉइंट्स और हासिल करने होंगे, पूरा सिनेरियो क्या है, मैं इस वीडियो में आपको सारी जानकारी बताने वाला हूँ। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों आप हमारा Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं छोटी बड़ी और नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए, और उस पर कुछ ही दिनों में काफी बड़ा गिव होने वाला, तो जाइए और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट। तो सबसे पहले हम बात करते हैं उन पांच टीमों की जो ऑलमोस्ट सेमीफाइनल से बाहर हो चुकी हैं। उनमें से पहली जो टीम है आयरलैंड। आयरलैंड ने अब तक चार मैचों में तीन पॉइंट हासिल किया। अभी एक मैच और इस टीम को खेलना, अगर उस मैच में इस टीम को जीत मिलती भी है तो भी इस टीम के पास पांच पॉइंट, अगर पांच पॉइंट के साथ सेमीफाइनल में क्वालिफाई करना बेहद मुश्किल सा दिखाई दे रहा है, क्योंकि ऑलरेडी न्यूजीलैंड ऑस्ट्रेलिया पांच पांच पॉइंट के साथ टॉप पर बनी हुई है। वहीं दूसरी जो टीम है नीदरलैंड। नीदरलैंड ने तीन मैचों में जीरो पॉइंट हासिल किया। अभी दो मैच और खेलना, अगर दोनों मैच में इस टीम को जीत मिलती भी है तो भी चार पॉइंट हो गया और चार पॉइंट के साथ ये टीम सेमीफाइनल में क्वालिफाई नहीं कर सकती। वहीं तीसरी जो टीम है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान ने अब तक तीन मैचों में दो पॉइंट हासिल किए हैं। अभी दो मैच और खेलने हैं, अगर दोनों मैच में इस टीम को जीत मिलती है तो भी ये टीम सेमीफाइनल में क्वालिफाई नहीं कर पाएगी। नेट रन रेट भी इस टीम का बेहद खराब है। न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड जैसी टीमें टॉप पर बनी हुई है पांच पांच तीन पॉइंट के साथ। वहीं चौथी टीम है श्रीलंका। श्रीलंका ने अब तक तीन मैचों में दो पॉइंट हासिल किया और इस टीम का अगला मुकाबला अफगानिस्तान के साथ रहेगा। अगर अफगानिस्तान के साथ ये टीम हारती है तो सीधा सीधा सेमीफाइनल की रेस से पूरी तरह से डिस्क्वालीफाई हो जाएगी। वहीं पांचवी जो टीम है पाकिस्तान। पाकिस्तान ने तीन मैचों में दो पॉइंट हासिल किए। अभी दो मैच और खेलना, अगर दोनों मैच में इस टीम को जीत मिलती भी है तो भी इस टीम के सेमीफाइनल में पहुंचने के चांसेस ऑलमोस्ट खत्म हो चुके हैं, क्योंकि साउथ अफ्रीका पांच पॉइंट के साथ टॉप पर बनी है। इंडिया को भी दो मैच खेलना और चार पॉइंट इंडिया के पास भी है और बांग्लादेश को भी चार पॉइंट है। तो पाकिस्तान ऑलमोस्ट सेमीफाइनल से बाहर हो चुकी है, लेकिन इस टीम की उम्मीदें अभी भी बरकरार है। वहीं अब बात करते हैं उन तीन टीमों की जो सेमीफाइनल की रेस में सबसे ज्यादा आगे चली है, जिनमें पहली टीम है ऑस्ट्रेलिया। कल का मुकाबला जीतकर चार मैचों में पांच पॉइंट हासिल कर लिए। अब इस टीम को एक मैच और खेला और उस मैच में जीत के साथ साथ अपना नेट रन रेट भी काफी बेहतरीन करना होगा, तब इस टीम के पास सात पॉइंट और सात पॉइंट के साथ ये टीम सेमीफाइनल में qualify कर सकती है। वैसे ये टीम पॉइंट्स टेबल में भी दूसरे नंबर पर है। वहीं दूसरी जो टीम है न्यूजीलैंड है। न्यूजीलैंड में तीन मैचों में पांच पॉइंट हासिल किए और ये फिलहाल पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पर भी। अभी इस टीम को दो मैच और खेलें, दो मैच में से कम से कम एक मैच और जीतना होगा और अगर एक मैच जीतने में कामयाब होती है तो सात पॉइंट होंगे और सात पॉइंट के साथ ये टीम सेमीफाइनल में क्वालिफाई कर जाएगी। वहीं तीसरी जो टीम है South Africa, South Africa group two के पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पर भी है, जहां इस टीम ने तीन मैचों में पांच पॉइंट हासिल किए। अब इस टीम को दो मैच और खेलना, दो मैचों में से अगर एक मैच में और ये टीम जीतती है तो इस टीम के पास सात पॉइंट होंगे और सात पॉइंट के साथ ये टीम ऑफिशियली सेमीफाइनल में क्वालिफाई कर लेगी। और अब बात करते हैं इंडिया की, तो इंडिया के तीन मैचों में चार पॉइंट हैं। अभी इस टीम को दो मैच और खेलने हैं, एक मैच बांग्लादेश के साथ और एक मैच जिम्बाब्वे के साथ। अगर ये दोनों टीमों को इंडिया हराने में कामयाब होती है तो इंडिया के पास टोटल आठ पॉइंट हो जाएंगे और आठ पॉइंट के साथ ऑफिशियली सेमीफाइनल में जगह पक्की कर लेगी। वहीं बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश के तीन मैचों में चार पॉइंट है, लेकिन नेट रन रेट इस टीम का इंडिया से काफी ज्यादा खराब है। अभी बांग्लादेश को दो मैच और खेलने हैं, जिनमें से एक मैच इंडिया के साथ भी खेलना है। अगर इंडिया से ये हारती है तो बांग्लादेश सेमीफाइनल की रेस से बाहर हो जाएगी, लेकिन अगर दोनों मैच में इस टीम को जीत मिलती है तो इस टीम के पास आठ पॉइंट होंगे और आठ पॉइंट के साथ सेमीफाइनल में जगह बना लेगी। वहीं इंग्लैंड की बात करें तो इंग्लैंड के तीन मैचों में तीन पॉइंट है। अभी इस टीम को दो मैच और खेलें और दो के दोनों मैच जीतने होंगे। अगर एक मैच में भी इस टीम को हार मिलती है तो सेमीफाइनल से बाहर हो जाएगी। अगर दोनों मैच में इस टीम को जीत मिलती है तो सेमीफाइनल में पहुंच जाएगी, क्योंकि इस टीम का नेट रन रेट ऑस्ट्रेलिया से काफी ज्यादा बेहतर है। वहीं जिम्बाब्वे की बात करें तो जिम्बाब्वे के तीन मैचों में तीन पॉइंट है। अभी इस टीम को दो मैच और खेलें और दो मैचों में से एक मैच इंडिया के साथ भी खेलें। अगर दोनों मैचों में से एक भी मैच ये टीम हारती है तो सेमीफाइनल से ऑफिशियली बाहर हो जाएगी। अगर लेकिन अगर दोनों मैच में इस टीम को जीत मिलती है तो सेमीफाइनल में पहुंचने के चांसेस काफी ज्यादा इस टीम के हो जाएंगे। दोस्तों आपके हिसाब से आपको क्या लगता है किन चार टीमों को सेमीफाइनल में क्वालिफाई करना चाहिए? ग्रुप वन से न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड में से कौन सी दो टीम रहना चाहिए? ग्रुप टू से South Africa, India, Bangladesh, Zimbabwe से कौन सी दो टीमें रहना चाहिए? आप हमें comment करके जरूर बताएं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.